असलाम वालेकुम स्टुडेंट्स वेलकुम तो मैं चैनल मैं सुथ असाथ आज हम करेंगे एक्सराइस 7a के रिमेंदिंग कॉस्टिंस और वह है 4 5 4 6 तो कॉस्टिंट 4 सो शुरू करते हैं कॉस्टिंट 4 है इसका मतलब हुआ के 11 परसंट लोस्ट हो रहा है बुक्स पर जो के 10.68 में बेती जा रही है तो उसकी कॉस्ट प्राइस भाट वाध वाज अबुक्स एडवट प्राइस शुट देबिस और किस प्राइस मर उससे सोल किया गाए दस परसंट प्रॉफिट की ने तो इसका सोल करने का तरिका है रिट अफ लॉस यारा परसंट है हम suppose करेंगे SP 100 क्यों SP हमने 100 suppose की है क्योंकि 11% loss हो रहे है तो 100 में से 11 minus के रहे तो 89 मैं जाएगा सही है अगर SP 1 है if SP is RS 1 then CP is equals to 100 divided by 89 if SP is equals to 10.68 then CP is equals to 100 upon 89 multiply by 10.68 सही तो 10.68 है पॉइंट हटा वन आया पॉइंट के बाद कितने डिजिट्स है दो डिजिट्स है दो जीरो है सही तो दो जीरो दो जीरो कैंसर आउट हो गए यह हो गया 1068 upon 89 1068 upon 89 को जब डिवाइट करेंगे तो 12 वान सरागा अब suppose CP is equals to RS 100 then SP is equals to 100 plus 10 सही है तो 110 रुपे प्लेस होगा है तो 110 होगा है when CP is RS 1 फिर से unitary method then SP equals to 110 divided by 100 when CP is RS 12 then SP is equals to 110 divided by 100 multiply 12 तो फिर से एक इंसलेशन होगी देखे 0 और 0 cancel to 5 ज़र 10 तो 6 ज़र 12 11 6 ज़र 66 66 जब डिवाइट करेंगे तो आंसर हैंगा 13.2 students 13.2 price पर उसे 10% का profit हुआ अग्ला साहर है quantity of tea sold is sold at RS 48 पर कैजी at a profit of 20% the total gain is RS 90 what is the quantity of tea sold quantity of tea is sold at RS 48 quantity की sorry tea के एक मिगदार है जो के 48 पर कैजी पर sold की गई है और at a profit of 20% 20% के profit the total gain is RS 90 total gain नवी रुपे हुआ है what is the quantity of tea sold tea कितनी सेन होगी है सब्सक्राइब करना है तो rate of profit कितना दिया है सवाल में 20% है suppose SP is equal to 120 then CP is equal to 100 भाई उस दो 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 का है के 20% में profit पर सेल की गई है तो 20% जब profit होगा तो जाट सी बात है उसकी की बात 120 रोपे होगी तबी तो कॉस्ट में सो होगी न सब्सक्राइब करना है तो 120 बन जाएगा तो इसे साब से suppose SP is equal to 120 then CP is equal to 100 अगर if SP is equal to 1 then CP is equal to 100 बाई 120 if SP is equal to 48 पर केजी सवाल में given and then CP is equal to 100 upon 120 multiply by 48 students यहां पर मैंने आपको हाइलाइट करने के लिए different pen यूज किये blue और black लेकिन आपको एक ही pen यूज करनी है 0 से 0 cancel सही उसके बाद क्या बचा 10 और 12 बचा और इधर 48 बचा तो 26 जा 12 25 जा 10 6 1 जा 6 6 8 जा 48 तो SP क्या आगए 40 आगए अब प्रॉफिट फाइंड आट करने है सही प्रॉफिट इस इकल्स तो SP माइनस CP तो 48 में से 40 के तो 8 बचा FRS 8 इस प्रॉफिट और 1 के जी कॉंटिटी 8 रॉपे प्रॉफिट तो 1 के जी कॉंटिटी पर है सही तो RS 1 इस दा प्रॉफिट और T सब्रॉफिट इस दा प्रॉफिट और प्रॉफिट पहले था 8 अब नैंटी तो 1 अपन 8 इंटु 90 सही 248 केंसलेशन हो रहे है 248 वन इंदर गें 10 2510 45 ओं से मंटिप्लाइ करेंगे 45 1 दा 45 दिवाइड इड़ इड़ पर अब 45 और 4 को डिवाइड किया तो 11.25 आंसर आगया जिसे का आप देख सकते है रफवर्क में तो दो क्वांटिटी आफ टी सोल इस 11.25 के जी अब चलते लास्ट सवाल इफ 13 परसंट इस लॉस्ट बैस सेलिंग गोड्स फॉर आरस 14 भी तो आरस फिर इस तरह ने कि आप देख समयाँ आसर फट्रह पर सेल की गया है तो रेट अफ लोस्थ हमें बचा दिये गया है तेरा पर संट है अब तेरा पर संट है तो सब्सक्रेंगे कि पेहंड तभी तेरा का लास होगा तो और लिएक वाज़े कि एक आपाउं एक साइवन इन स्टूर्स यह आपस में किन्सिल नहीं हो रहे है तो 1475 यह चौज़ा सब्चेटर को सो सा मल्टिप्लाइगा सही दो जिरो बस आए 8 कहते हैं क्योंकि वह 1 ही है और डिवाइद बाइट सेवन जब इसको रफ कॉलम में डिवाइट किया आप देख सकते हैं डिवाइट किया हुआ है मैंने आपके लिए सही तो इसका अंसार आ रहा है 1695.4 सही सवाल में दिवाइब लॉस इस तो सीपी माइनस सीपी क्या आई 1695.4 माइनस सोलब लॉस क्या बचा 80.4 यह इसका आंसर है क्योंकि सवाल में क्या दिया है सवाल एक दिवारा देखे इस थैटीन परसंट इस लॉस बैस सेलिंग गोड्स फॉर आरेस वोड़े वड़ बी लॉस और गेन लॉस और गेन क्या हुआ तो लॉस हुआ है 80.4 का इस टूदेंट्स उमीद का तो आपको आज की वीडियो पसंद नहीं होगी और वीडियो पसंद नहीं तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते है नेक्स वीडियो में तब तक के लिए रखेंग अपना खैल अलाहाफिज